हमारे सहयोगी लगातार जोशीमठ में मौजूद है और वहाँ से हर तस्वीर, हर खबर आप सभी दर्शकों को सबसे पहले आज तक के माध्यम से पहुँचा रहे हैं। अमित, जानना चाहेंगे लोग क्या कह रहे हैं, उनकी प्रतिक्रिया क्या है और आसपास के इलाके को क्या खाली करा दिया गया है जमींदोज करने से पहले, इन hotels को ढाने से पहले? अमित, आप तक आवाज पहुँच पा रही है हमारी? चलिए दोबारा हम संपर्क करने की कोशिश करेंगे अमित का। और इस बीच आपको ये जो तस्वीरें दिखा रहे हैं इनके माध्यम से देखिए, देखिए लोगों में दहशत भी है और ये बहुत गंभीर मामला है। इसमें सीधा प्रधानमंत्री की नजर बनी हुई है और पीएमओ इसमें सक्रिय है। हालाँकि पुष्कर सिंह धामी उत्तराखंड के मुख्यमंत्री वहां पर घटनास्थल पर भी पहुँचे, जोशीमठ पहुँचे, लोगों से मेल मुलाकात की, उनको सांत्वना दी, ढांढस बधाया और ये भी आ, उन्होंने बताया कि सरकार आप सभी के साथ है, आपको अकेला नहीं छोड़ा जाएगा इस आपदा में, इस संकट की घड़ी में। लेकिन विस्थापित किया जा रहा है, तमाम तिरसठ परिवारों को अभी तक शिफ्ट किया जा चुका है, लेकिन लोग वहाँ पर नारेबाजी भी कर रहे हैं और आक्रोश में भी हैं।
साथ माउंट व्यू होटल, दो होटल जो आपस में टकरा गए हैं बद्रीनाथ हाईवे पे, उन पर कार्रवाई आज से शुरू हो गई है। लेकिन जो इन दो hotels के मालिक हैं वो लोग नाखुश हैं, अपना गुस्सा जाहिर कर रहे हैं। आप लोग क्यों नाराज हैं इस वक्त पूरी कार्रवाई से?
पूरी देखे हम लोग इतने भयभीत हैं जिसकी मैं कल्पना भी नहीं आपको कर सकता हूँ। मेरे पास कोई शब्द नहीं है कि मैं इस क्या है। आ, अभी हमें पता चला कि अमर उजाला के कोई संस्करण में इस तरह आया कि आ, ये दोनों होटल मलारिन और आ, होटल माउंट व्यू को ध्वस्त करने के लिए यहाँ आ, उनकी टीमें आ चुकी है। लेकिन हमको सूचना नहीं है।
आप, आप माउंट व्यू, माउंट व्यू के मालिक हैं आप, नाम क्या है सर आपका?
हमें माउंट व्यू का सुंदरलाल सेमवाल है।
तो आपको कोई नोटिस सरकार की तरफ से मिला?
कुछ भी नहीं मिला, कुछ भी नहीं। हमें यहाँ तक भी सूचना नहीं कि आपका तोड़ा जा रहा है।
इनको चाय तक के लिए नहीं पूछा गया, कहीं पर चाय के लिए नहीं पूछा गया कि तुम जिंदे हो मरे हो, तुमको भोजन चाहिए, पानी चाहिए, तुम्हें दवाई चाहिए, तुम क्या कर रहे हो?
हम चाय तक नहीं जिंदे हो या मरे हो।
तुम सिर्फ टैक्स देने के लिए हैं।
तो आपकी प्रॉपर्टी, आपकी प्रॉपर्टी पे एसडीआरएफ की कार्रवाई आपको बिना इंफॉर्मेशन दिए शुरू हो गई।
कुछ नहीं, हमको पता ही नहीं है। हमारे सोने का ठिकाना नहीं, खाने का ठिकाना नहीं है, कहीं कुछ नहीं।
जी, आप लोग कहाँ रह रहे हैं अभी?
अभी तो हम ऐसे ही, हमारा उस घर में जहाँ हम रह रहे हैं वहाँ भी क्रैक्स आ गई हैं।
हाँ, क्रैक्स आ गए जरा
तो अभी रिलीफ कैंप में आपको खुद भी शिफ्ट होना पड़ेगा।
देखिए, अब शिफ्ट तो होना ही पड़ेगा। कहाँ जाएँ हम?
जी जी,
रिलीफ कैंप कहाँ है इनके, क्या है, हमें कुछ पता नहीं है।
ठीक है। आ, कमलेश भी हैं यहाँ पे, जो मलार इन जिस बिल्डिंग में के कंपाउंड में हम खड़े हैं, जिसको गिराना है, उन उसके ओनर हैं। आप नोटिस बता रहे हैं कि माउंट व्यू को नहीं मिला, आपको मिला?
आ, मैं आपको बताता हूँ एग्जैक्ट सिचुएशन ये था कि सुबह साढ़े चार बजे अमर उजाला का एप्लीकेशन के थ्रू मुझे एक news मिला कि मलारी इन और माउंट व्यू को गिराया जा रहा है।
एक एक जी जी हाँ हाँ
तो इस तरीके की कोई भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन हमें नहीं दी गई थी।
और एडमिनिस्ट्रेशन को पूरा मालूम है कि हम अपना घर छोड़ के अपनी जान बचा के अभी एकदम शौक वाले सिचुएशन में हैं। हम वहाँ रिलीफ कैंप में रह रहे हैं, ये सोच रहे हैं कि मतलब अब कल क्या होगा, और अचानक से हमको ये समाचार का पता चलता है कि प्रॉपर्टी को ध्वस्त किया जा रहा है। अब हम लोग भी एजुकेटेड है, हमें भी मालूम है कि प्रॉपर्टी को ध्वस्त करने से पहले due process of law follow किया जाता है, जिसमें कि अगर प्रॉपर्टी को ध्वस्त करते हैं तो उसका वैल्यूएशन होता है, जो उसका मालिक होता है उसको कंपनसेशन के बारे में बताया जाता है ताकि फ्यूचर सिक्योर हो जाए। यहाँ पे सिर्फ हम लाइफ की बात नहीं कर रहे हैं, हम लाइवलीहुड की भी बात कर रहे हैं।
हाँ, हाँ, तो वैल्यूएशन हुआ नहीं हुआ इस प्रॉपर्टी का, क्या हालात हैं अभी?
और
क्योंकि मैं देख रहा था आप अधिकारियों से भी बात कर रहे थे।
तो अभी तक हमारे पास कुछ अधिकारी आए जिन्होंने हमें सिर्फ ये सवाल पूछा कि ये जमीन जिनके नाम से है वो लीगल है कि नहीं है। हमने उनसे उनका परिचय पूछा तो उन्होंने हमें बस इस तरीके से बताया कि वो लोग यहाँ पे ड्यूटी में हैं और उनका काम है कि वो लोग अभी सर्वे ले रहे हैं। तो हमें कुछ
तो अधिकारियों को ये तक नहीं पता है कि जो स्ट्रक्चर्स हैं वो लीगल है इलीगल है, ये अभी जो अधिकारी आ रहे हैं कार्रवाई करने उनको ये भी नहीं पता है।
एग्जैक्टली, तो मैंने उनको वास्ता दिया कि आज दुनिया बहुत आगे बढ़ चुकी है, हर चीज डिजिटल है, हमारी सरकार बहुत सक्षम है, हर डेटा डिजिटल में रहता है, तो वो अपना डेटा डिजिटल तहसील से निकाल के लाएं और यहाँ पे फिर प्रस्तुत करके डिस्कशन करें। दूसरा जो मैंने पॉइंट रखा था, जो वैल्यूएशन होता है वो बहुत ही सब्जेक्टिव होता है, उसमें एरिया होता है, प्रॉपर्टी का लोकेशन क्या होता है, उसमें अर्निंग सोर्स क्या रहता है, तो इन सभी पैरामीटर्स को ध्यान में रखते हुए एक फेयर वैल्यूएशन होनी चाहिए। और फिर उस वैल्यूएशन के बाद उसका जो एक फॉर्मूला होता है वो मतलब सबको एग्री करके, ओनर के साथ एग्री करके और पूरे सिटी को करना चाहिए।
ठीक है, अभी पता चला क्या क्या आपको कॉम्पन
तो जिस दोनों hotels को जमींदोज करने की तैयारी चल रही है, जिसके लिए बुलडोजर पहुंचे हैं, उन्हीं hotels के मालिक की प्रतिक्रिया आप सुन रहे थे। वो निराश हैं, उनको बताया भी नहीं गया, सूचना भी नहीं दी गई कि hotels ढाए जाने वाले हैं।